नमस्कार, स्वागत आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं जो एक सुप्रीम कोर्ट ने बिलकिस बानो जो केस के अंदर गुजरात सरकार का एक फैसला पलट दिया है। वो फैसला क्या है? देखिए, गुजरात सरकार ने 2022 के अंदर जो बिलकिस बानो केस में 11 लोगों को जो सजा हुई थी उम्र कैद की, उनको रिहा कर दिया था। अब रिहा करने के ऊपर बिलकिस बानो जो है वो सुप्रीम कोर्ट का रुख करती हैं और वहां पर सुप्रीम कोर्ट ये बात बोलता है कि आपने जो ये 11 लोगों को रिहा करा किया है वो गलत किया है, इन 11 लोगों को वापस जेल में आना होगा, इनको वापस सरेंडर करना होगा। अब ये कोर्ट ने ये बात क्यों बोली, किस आधार पे ये बात बोली, क्या तथ्य यहाँ पर दिए गए, मतलब क्या फैक्ट यहाँ पर, क्या रीज़न यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट के द्वारा दिया गया। ऑब्वियसली देखिए, सुप्रीम कोर्ट में कोई ऐसे ही थोड़ा ना फैसला दे देगा कि भाई ये चीज़ गलत हुई, हम हमें गलत लग रही है, वापस इनको जेल में भेजो। नहीं, कुछ ना कुछ रीज़न है, कुछ क्या बहुत सारे रीज़न है जो सुप्रीम कोर्ट ने दिए हैं, जहाँ पर ये बात बोली गई कि गुजरात सरकार ने ये जो 11 लोगों को रिहा किया है वो गलत किया है, इनको वापस जेल में आना होगा। तो आज हम इस वीडियो में बहुत अच्छे से इन सब चीज़ों को कवर करने वाले हैं। जो पेज जो फंसा है वो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। तो साथ ही साथ हम जानेंगे कि बिल्किल, बिलकिस बानो जो केस वो क्या है और सुप्रीम कोर्ट ने किस आधार पर गुजरात सरकार का ये जो फैसला है वो पलटा है। खैर, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की जो है पीडीएफ डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि देखिए 2002 में जो एक गुजरात में कम्युनल दंगे हुए थे, जो सांप्रदायिक दंगे हुए थे, Hindu Muslim के अंदर जो दंगे हुए थे, उसमें जो बिलकिस बानो के साथ जो सामूहिक बलात्कार के मामले में जो एक आजीवन कारावास की जो सजा काट रहे 11 दोषियों को गुजरात सरकार के द्वारा जो छूट दी गई थी, जो remission दिया गया था, उसको रद्द कर दिया। Remission यानी एक स्टेट गवर्नमेंट जो है वो चाहे तो एक सजा को कम कर सकती है, कठोर सजा है तो उसको कम कर सकती है, या फिर किसी को वो छूट दे सकती है, उम्र कैद है तो वहां पर उसको वो छोड़ भी सकती है। जो remission जो दी गई थी गुजरात सरकार के द्वारा उसको रद्द कर दिया गया सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। जिन लोगों को जिन लोगों को 14 साल जेल में रहने के बाद 15 अगस्त 2022 में उनको रिहा कर दिया गया था, उन्हें अब अदालत ने कहा है कि उनको दो हफ्तों के अंदर अंदर वापस आत्मसमर्पण यानी कि सरेंडर करना होगा, ये बात बोली गई है। इसके बाद काफ़ी सारे मीडिया हाउसेस ने इस न्यूज़ को कवर भी किया। साथ ही साथ यहाँ पर बिलकिस बानो जो है उनका भी बयान आया कि भाई देखिए, मेरे ऊपर जो काफ़ी ज़्यादा एक पत्थर था इतना बड़ा, वो अब हट गया है, मेरे साथ एक न्याय हुआ है यहाँ पर ये सब चीज़ें करके। तो इन सब चीज़ों को हम बहुत अच्छे से कवर करने वाले हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल हम एक टाइमलाइन देख लेते हैं कि ये सब चीज़ें शुरू कहाँ से होती हैं।
देखिए 2002 में गोधरा जो ट्रेन थी उसके अंदर आग लगाकर हिंदुओं को मार दिया जाता है, क्योंकि वो वहाँ पर उस वक्त आप देखेंगे ना तो वो बाबरी मस्जिद को लेकर वो काफ़ी ज़्यादा गर्मा गर्मी थी। बाबरी मस्जिद को लेकर जब वो गर्मा गर्मी थी तो मुसलमानों ने हिंदुओं की जो एक ट्रेन थी, Hindu जो जिसके अंदर आ रहे थे उस ट्रेन में उसको आग लगा दी जाती है। आग लगाने के कारण काफ़ी सारे लोग वहाँ पर मारे जाते हैं, जिससे क्या है गुजरात के अंदर सांप्रदायिक दंगे भड़क जाते हैं। Hindu Muslim के अंदर एक तरीके से लोग एक दूसरे को मारना शुरू कर देते हैं। ये सब चीज़ें होती हैं। तो 28 फरवरी की बात है, बिल्किस और उसकी फैमिली जो है वो रंधिकपुर जो एक दाहोद एक डिस्ट्रिक्ट है, एक जिला है, किसके अंदर, गुजरात के अंदर, उस दाहोद में, अरे उस दाहोद जिले के अंदर एक रांधिकपुर एक जगह है, वहाँ से वो अपनी फैमिली को छोड़कर चली जाती है। कब जाती है भाई? वो गोधरा ट्रेन के जलने से एक दिन पहले ही 3 मार्च को क्या होता है कि बिल्किस और जो 5 महीने की जो प्रेग्नेंट होती है उसका रेप होता है, साथ ही साथ 14 साल के जो 14 जो मेंबर होते हैं उसके परिवार के, उनको मार दिया जाता है। 4 मार्च को बिल्किस जो है वो लिमखेड़ा पुलिस स्टेशन जाती है एफआईआर दर्ज कराने और अपने साथ आ, मतलब कि जो रेप हुआ, जो मर्डर हुए उनकी बात करने, और उसने 12 लोगों को आइडेंटिफाई भी कर दिया था, लेकिन एफआईआर वहाँ पे दर्ज नहीं की जाती है। 5 मार्च को बिल्किस को गोधरा रिलीफ कैंप ले जाया जाता है, वहाँ पे उसकी स्टेटमेंट रिकॉर्ड की जाती है। फिर उसके बाद ये हो गया मार्च के बाद। फिर 2002 में नवंबर 6 में आ, क्या होता है कि एक समरी आती है, रिपोर्ट ये आती है, पुलिस ये कहती है, रिक्वेस्ट करती है कि आप इस केस को क्लोजर मतलब कि बंद कर दीजिए। कोर्ट ने कहा कि नहीं, इस पे अभी इन्वेस्टिगेशन चलने देते हैं, चीज़ों को आगे बढ़ाते हैं। 2003 में फिर से पुलिस ने कहा कि इसको क्लोज कर दीजिए, और इस वक्त जो कोर्ट इस चीज़ को एक्सेप्ट कर लेती है। लेकिन बिल्किस जो है यहाँ पर 2003 के अंदर जाती है सुप्रीम कोर्ट के सामने और कहती है कि आ, मतलब अपनी ये सारी चीज़ें बताने के बाद सुप्रीम कोर्ट एक फैसला देता है कि भाई आप ये जो जो बंद करने का फैसला है वो नहीं कर सकते हैं, ये चीज़ें चलेंगी, इनके ऊपर इन्वेस्टिगेशन होगी। और सुप्रीम कोर्ट ने ये जो केस जो है वो ट्रांसफ़र कर दिया होता है सीबीआई को। 2004 के अंदर देखिए ये तो ना, अरे ये चल रहा है ना, हाँ ठीक है। 2004 2004 में ये सब चीज़ें चल रही होती हैं। काफ़ी सारे लोग इसके अंदर आते हैं, 20 लोग यहाँ पर आ जाते हैं, 6 पुलिस इसके अंदर शामिल हो जाती है, 6 पुलिस ऑफिसर, 2 डॉक्टर इसके अंदर आ जाते हैं, जिसके अंदर एफआईआर के अंदर उनका नाम आ जाता है, चार्जशीट उनके खिलाफ दर्ज होती है। फिर 2004 अगस्त 2004 में आता है, सुप्रीम कोर्ट ने ट्रायल कोर्ट जो गुजरात मुंबई टू क्या होता है कि आ, सुप्रीम कोर्ट क्या करती है, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है। यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट एक फैसला देती है कि जो केस है वो ट्रांसफ़र कर दिया जाए Gujarat High Court से Mumbai High Court में। अब यहाँ पर जो ये पेज फंसा है ना, इसी के आधार पर ये चीज़ें हुई हैं। अब ये ट्रांसफ़र कहाँ से हो जाता है? गुजरात में चीज़ें चल रही होती हैं। गुजरात से क्यों ट्रांसफ़र कर दिया जाता है? क्योंकि बिल्किस कहती है कि देखिए मुझे काफ़ी ज़्यादा डेथ थ्रेट आ रहे हैं, लोग मुझे मारने की धमकी दे रहे हैं, मैं रह नहीं पा रही हूँ सही ढंग से। तो ये सब चीज़ें होने के बाद वहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ये फैसला लेती है कि जो फैसला ये जो केस है वो ट्रांसफ़र किया जाए बॉम्बे गुजरात से मुंबई में। अब इसी को आधार बनाया गया है। अब इसको कैसे आधार गए बनाया गया इनको भी हम जानेंगे। 2011 में यहाँ पर ये देखिए 2011-17 ये इतना नहीं है, यहाँ से चीज़ें चल रही हैं। 2008 के अंदर उनको लोगों को सज़ा कर दी जाती है, 11 जो लोग होते हैं उनको उम्र कैद की सज़ा दी जाती है मर्डर और रेप के चार्ज के अंदर। अब यहाँ पर इसके बाद कोई इतना इंपॉर्टेंट चीज़ तो मुझे लग नहीं रही यहाँ पर है। 2022 में, हाँ, अब यहाँ पर आ जाते हैं, 2019 को हम छोड़ते हैं। 2019 में सची ये के ये होता है, सुप्रीम कोर्ट एक ऑर्डर देती है कि 50 लाख रुपए दिए जाएं बिलकिस बानो को कंपनसेशन के तौर पे, साथ ही साथ एक जॉब भी दी जाए और उसके अलावा एकोमोडेशन यानी रहने की व्यवस्था भी की जाए। फिर 2022 में जो 11 लोगों में से एक जो लोग था, एक जो इंसान था राधेश्याम शाह, वो जाता है सुप्रीम कोर्ट के पास 17 जुलाई 2019 को। आ, एक ऑर्डर दिया जाता है Gujarat High Court ने, जिसमें कहा था कि आप जो है महाराष्ट्र सरकार के सामने अपनी जो है वो याचिका जो है वो दे, दे सकते हैं। अब इसको ही मुझे आपको समझाना है, यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। एक ये हो गया, एक ये 2004 का केस हो गया, 2004 का एक यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट जो है वो ऑर्डर देती है कि ये जो केस है वो गुजरात से मुंबई ट्रांसफ़र कर दिया जाए। अब राधेश्याम चला जाता है सुप्रीम कोर्ट में। राधेश्याम क्या कहते हैं कि देखिए मुझे ना एक 1992 का एक पॉलिसी है गुजरात के अंदर, जिसके अंदर ये बोला गया है कि अगर 14 साल आपने जेल में काट लिए हैं वो तो उम्र कैद के बराबर है, तो आप मुझे जो है उस आधार पे बाहर निकालिए, ये बात बोलते हैं। इसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा पेंच हैं, मतलब काफ़ी ज़्यादा ट्विस्ट है। अभी उसको मैं बहुत अच्छे से कवर करूंगा, एक बार थोड़ा शॉर्ट में समझा रहा हूँ। 2022 के अंदर सुप्रीम कोर्ट की जो एक बेंच है अजय रस्तोगी और विक्रम नाथ, ये कहती है गुजरात सरकार को कि जो शाह ने जो एप्लीकेशन दी है अपनी रिलीज के, प्रीमेच्योर रिलीज के लिए, आप उसके ऊपर एक बार अपनी कमेटी बिठाइए और उसको रिव्यू करिए। तो 2 महीने का ये टाइम दिया जाता है। अब गुजरात सरकार के ऊपर ये प्रेशर आ जाता है, अरे सुप्रीम कोर्ट ने ये बात बोली है, सुप्रीम कोर्ट ने जब ये बात बोली तो क्या होता है कि 2022 के अंदर अगस्त 15 2022 के अंदर राधेश्याम के साथ साथ जितने भी जो लोग थे यानी टोटल 11 हो गए, उनको क्या है जेल से रिहा कर दिया जाता है। यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर मिठाई मिठाई खिलाई गई, काफ़ी ज़्यादा इनका उत्साह बनाया गया। 2000 सितंबर 2022 में बिलकिस बानो फिर पहुंच जाती है सुप्रीम कोर्ट के सामने और कहती है कि ये जो प्रीमेच्योर रिलीज हुआ है ये गलत हुआ है। फिर 2024 जनवरी 8 2024 में सुप्रीम कोर्ट ने गुजरात सरकार का जो फैसला है उसको पलट दिया और कहा कि इन 11 लोगों को वापस सरेंडर करना होगा। तो यहाँ देखेंगे ना, सुप्रीम कोर्ट को, सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर ही दिए थे खुद गुजरात सरकार को कि आप इनको रिलीज करिए। एक जो पॉलिसी है 1992 की जो पॉलिसी गुजरात खुद की एक स्टेट पॉलिसी है, ये 1992 की जो एक पॉलिसी है वो गुजरात के अंदर चलती है। इसको भी मैं समझाऊंगा आप लोगों को।
अब यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ही कह रही है गुजरात को कि आपने जो डिसीजन लिया वो गलत लिया है, हम उसको पलटते हैं और 11 लोगों को वापस जेल के अंदर आना होगा। तो ये हो गया आपके सामने एक टाइमलाइन। अब इसको डिस्कस करने का टाइम आ गया कि एक्चुअल में हुआ क्या है। अरे आगे चला गया क्या मैं ज़्यादा? ओके, यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने किस आधार पर 2022 का जो गुजरात सरकार का फैसला है, यानी जो remission दी गई थी इनको, उसको पलटा है, इसको समझते हैं। देखिए यहाँ पर जस्टिस बीवी नागरत्ना और जस्टिस उज्जवल भुइयां की एक पीठ ने गुजरात सरकार के पास जो दोषियों की सजा कम करने की जो माफी की अर्जी पर विचार करने पर यह बहुत बोली कि आपके पास तो वो अधिकार ही नहीं है, आप उस अधिकार क्षेत्र में आते ही नहीं है। मतलब जो ये बेंच है, दो जजेस की जो बेंच है, उन्होंने ये बात बोल दी गुजरात सरकार को, अरे आपने इन 11 लोगों को क्या किया, आपने इनको छोड़ दिया, 11 लोगों को remission कर दी, मतलब इनकी सजा कम कर दी, आपने इनको बाहर जाने दिया। तो ये जो बाहर जाने का जो अधिकार आपके पास था भाई, इनकी सजा कम करने का जो अधिकार था वो तो आपके पास है ही नहीं, ये सुप्रीम कोर्ट ने बोली। अब ये कैसे नहीं? ऐसा इसलिए नहीं, देखिए सुप्रीम कोर्ट ने 2004 में क्या किया था, जो केस है वो ट्रांसफर कर दिया गुजरात से किसके अंदर, मुंबई में। क्यों कर दिया? इसलिए कर दिया क्योंकि टेम्परिंग हो रही थी एविडेंस के साथ, बार बार डेथ थ्रेट दिए जा रहे थे बिलकिस बानो को, उनके लिए प्रॉब्लम क्रिएट हो जा रही थी। इस आधार पर सुप्रीम कोर्ट ने जो केस है वो गुजरात से मुंबई ट्रांसफर कर दिया। अब मुंबई ट्रांसफर कर दिया। अब देखिए, अब कहाँ पर जो अपराधी है वो सामने जाएगा याचिका लेके, गुजरात के सामने या महाराष्ट्र के सामने? ऑब्वियसली Mumbai High Court है तो वो महाराष्ट्र में ही जाएगा। चला कहाँ गया वो? गुजरात में। तो एक तो ये आधार बनाया, काफी एक इंटरेस्टिंग मुझे इशू लगा ये। मुकदमे के बाद मुंबई, मुंबई की एक विशेष सीबीआई अदालत ने 2008 के अंदर 11 लोगों को दोषी ठहराया था और सजा सुनाई थी, भाई उम्र कैद की सजा। ठीक है, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जो सीआरपीसी की जो धारा 1973 की जो एक सेक्शन है 432, उसमें प्रावधानों के अनुसार एक remission के लिए आवेदन केवल उस सरकार के समक्ष हो सकता है जिसके क्षेत्रीय अधिकार क्षेत्र में आवेदक को दोषी ठहराया गया था। अब दोषी कहाँ ठहराया गया था? Mumbai High Court के अंदर। वहां पर 11 साल, मतलब इन 11 लोगों को 2008 में सजा दी गई थी। 2004 में चला गया था केस, 4 साल बाद सजा दी जाती है। और सेक्शन सीआरपीसी की 1973 की सेक्शन 432 ये बात बोलती है कि आप remission दे सकते हो, लेकिन दे कौन सकता है? जहां पर ये केस चल रहा है, जिसके क्षेत्र में ये आता है। अब इस मामले में कौन आता है? महाराष्ट्र आता है, ना कि जहां अपराध हुआ यानी गुजरात, वहां नहीं आएगा। अपराध गुजरात में हुआ लेकिन केस कहां चल रहा है? महाराष्ट्र के अंदर, क्योंकि अब सुप्रीम कोर्ट ने ये महाराष्ट्र को दे दिया था। तो एक ये बात होगी आपके सामने। अभी चलते चलिए, काफी चीजें आएंगी आपको जानने के लिए मिलेगा, काफी इंटरेस्टिंग चीजें आएंगी।
एक यहाँ पर आती है सीआरपीसी की सेक्शन 432 के तहत राज्य के पास सर, राज्य सरकार के पास क्या है, सजा को निलंबित करना या माफ करने की शक्ति होती है। अब आप सोचो क्या हो सक, हो नहीं सकती क्या उनके पास? डेफिनेटली होती है, होती है सब आ, सरकारों के पास, मतलब हर राज्य की सरकार के पास ये शक्ति है। लेकिन अदालत ने कहा कि कानून की जो सेक्शन 7 का सब क्लोज भी है उसमें स्पष्ट रूप से कहा गया है उपयुक्त सरकार कौन सी है। उपयुक्त सरकार वह है जिसके अधिकार क्षेत्र में अपराधी को सजा सुनाई गई, ना कि वो जहां पर उसने अपराध किया। एक ये इंटरेस्टिंग हो गया आपके सामने। अदालत ने कहा कि गुजरात राज्य ने महाराष्ट्र राज्य की शक्तियां छीन ली है। कैसे छीन ली? अरे आप कौन होते हो उनकी सजा कम करने वाले? क्योंकि महाराष्ट्र के पास वो अधिकार हुआ ना उनकी सजा कम करने का, माफी देने का, ये सब चीजें कौन करेगा? वो महाराष्ट्र करेगा, क्योंकि फैसला वहां चल रहा है। और अदालत ने यह भी कहा कि दोषियों की जो एक प्रीमेच्योर रिलीज हुई है 1992 की जो एक पॉलिसी है, देखिए सर गुजरात राज्य के अंदर एक 1992 की एक पॉलिसी चलती है। उस पॉलिसी में क्या कहा गया है, अगर किसी दोषी ने 14 साल की सजा काट ली है तो वो उम्र कैद के बराबर मानी जाए, मतलब जिसको उम्र कैद हुई है वो 14 साल अगर जेल में रह लेता है तो उसको रिहा कर दिया जाएगा। तो सुप्रीम कोर्ट ने यह बात बोली, आपने ये जो 1992 की जो पॉलिसी है उसको जो आधार बनाया गया है वो तो उन लोगों पर लागू ही नहीं होती। अब ये बात कैसे हो गई? देखिए 14 साल की सजा पर पूरी कर चुके कैदियों को शीघ्र रिहाई की अनुमति तो दी गई है, लेकिन इसको 2014 के अंदर रद्द कर दिया गया था। 2014 के अंदर रद्द कैसे कर दिया गया था भाई? जिसने भाई यहाँ पर एक चीज ला दी गई थी, ये उन जघन्य अपराधों के ऊपर लागू, जघन्य अपराध के जो दोषी हैं उनके ऊपर ये लागू हो ही नहीं सकती। अब ये जो केस था, मतलब कि जो मामला था, 11 लोगों को जो सजा हुई वो एक जघन्य अपराध के अंदर आता था, हीनियस क्राइम के अंदर आता था। अब ये 1992 की पॉलिसी लागू ही नहीं हो सकती थी। अब यहाँ पर एक जो चीज आती है, अरे भैया जब इनको सजा हुई वो हुई 2008 में, अमेंडमेंट किया गया इस 1992 की पॉलिसी के अंदर 2014 के अंदर, तो उस वक्त तो भाई इनको तो सजा हुई तो वो तो 1992 के तहत ही वो उसके ऊपर काम करेंगे ना, बाद वाली चीजें क्यों आएंगी? आपने पॉलिटी पढ़ी है तो पॉलिटी में क्या होता है, अगर एक किसी अपराधी को सजा होती है तो उस अपराधी के ऊपर वो नियम लागू होगा जब उसको सजा हो रही थी उस वक्त जो नियम लागू थे उस जगह पे। तो ये हो गया ना वहां पर। अगर वहां पर ये 2008 में उसको सजा हुई, 2008 में ये नियम था कि भी अगर किसी व्यक्ति ने मान लो 10 साल की सजा पूरी कर ली है, अगर उसने मर्डर किया है तो उसको रिहा कर दिया जाएगा। ये 2008 में लागू था जब उसको सजा हो रही थी। अब यहाँ पर 2014 में जाकर इसको अगर बदले ही बदल दिया गया हो कि 20 साल अब कर देंगे, तो जरूरी नहीं कि अब ये नहीं कि 2008 में उसको सजा हुई अब उसको 20 साल और रहना पड़ेगा, नहीं, अब भाई वो तो उसके ऊपर वही लागू होगा ना जो उस वक्त उसको सजा हो रही थी। I hope so ये चीज़ें आपको समझ में आ रही होंगी।
पॉलिटी में ये चीज़ें मैंने कवर करवाई हुई हैं, आप जाकर देखेंगे ना तो प्लेलिस्ट में एक, मैं एक अलग से प्लेलिस्ट बना रखी है पॉलिटी को लेकर, तो वहाँ पर आप इन चीज़ों को समझिए। तो कैसे सजा को ऊपर या अधिकारों जो अपराधी होते हैं उनके क्या क्या अधिकार होते हैं, वो कैसे दोषमुक्त हो सकते हैं, इन सब चीज़ों के ऊपर मैंने चीज़ें बना रखी हैं, तो आप जाकर उन वीडियोज़ को भी देखिए। तो अभी इसको भी समझाएंगे कि इन्होंने इसके ऊपर क्यों नहीं बोला, भाई वो 2014 के अंदर आप अमेंडमेंट कर रहे हो, 2008 में हमें सजा हुई थी, उस वक्त उन्नीस सौ बानवे की पॉलिसी हम पे लागू होनी चाहिए। इसको भी हम अभी थोड़ी देर बाद देखेंगे ये कैसे उसके जो 11 जो कन्विक्ट हैं उनके ऊपर एक तरीके से फेवर का काम करेगी, इसको भी हम देखेंगे। और अदालत ने यह भी कहा कि देखिए आपने जो दोषियों को छोड़ा है उनको जो जुर्माना देने की जो शर्त थी वो तो उन्होंने वो भी पूरी नहीं की। तो यहाँ पर तीन चीज़ें हो गई। पहली ये केस तो मुंबई मुंबई ट्रांसफ़र कर दिया गया, आपने क्यों छोड़ दिया, अब तो महाराष्ट्र के पास वो चीज़ आती है। दूसरी ये उन्नीस सौ बानवे की जो पॉलिसी है वो उनके ऊपर लागू नहीं होती। तीसरी ये जो उनको एक रकम भरनी थी, जुर्माने के तौर पे जो रकम भरनी थी वो उन्होंने भरी नहीं। तो तीन आधार उन्होंने बनाए हैं सुप्रीम कोर्ट ने कि भाई आप इनको छोड़ नहीं सकते और इनको अब वापस जेल में जाना होगा। क्लियर हो गया। अब सुप्रीम कोर्ट तक की बात कैसे पहुंची भाई, ये कहाँ तक, कहाँ से आया कि भाई आ, क्यों रिहा कर दिया गया, ये रिहाई की बात कैसे पहुंची, इसको समझिए। 2022 में बिलकिस बानो सामूहिक बलात्कार मामले के में से जो एक दोषी है राधे श्याम शाह, वो सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाता है और गुजरात सरकार को कम से कम देखिए और गुजरात सरकार को कम से कम 14 साल की सजा पूरी करने वाले दोषियों की एक जो नीति है उन्नीस सौ बानवे की, उसका हवाला देते हुए कहता है कि हमें रिहा कर दी जाए। तेरह मई 2022 को एक आदेश के अनुसार न्यायमूर्ति जो जस्टिस रस्ती अजय रस्तोगी और जस्टिस विक्रमनाथ सुप्रीम कोर्ट की एक जो खंडपीठ ने गुजरात सरकार के कहा कि आपकी जो उन्नीस सौ बानवे की जो जो एक remission नीति है उसके तहत दो महीने के अवधि के अंदर समय से पहले यानी प्री मैच्योर रिलीज के लिए जो शाह की जो एप्लीकेशन है उसके ऊपर विचार किया जाए। ये मैंने आप लोगों को समझाई। इसके आधार पर एक सरकारी पैनल ने दोषियों की रिहाई की सिफारिशों की सिफारिश की और 15 अगस्त 2022 को गुजरात जेल से वो बाहर आ गए। उनकी रिहाई पर स्थानीय नेताओं द्वारा उनका अभिनंदन किया गया था। इसके बाद बिलकिस बानो ने दोषियों की रिहाई के खिलाफ याचिकाएं दायर की, काफ़ी जगह पर पीआईएल दायर की गई। वही काफ़ी सारे लोग फिर अदालत पहुंचे सुप्रीम कोर्ट के सामने, अरे ये क्या कर दिया, कैसे वो लोग बाहर आ गए। अब सुप्रीम कोर्ट फिर रिव्यू करने पे आ गया, अरे ये क्या हो गया, यहाँ पर 2022 में इनको रिलीज कर दिया गया। सोमवार को शीर्ष अदालत ने कहा कि 13 मई 2022 को उसके द्वारा जो पारित आदेश है वो रद्द करते हैं, क्योंकि याचिकाकर्ता शाह ने कुछ तथ्यों को छिपाया है। अब यहाँ पर क्या तथ्य छुपा लिए भाई, इस चीज को आते हैं। और उन्होंने कहा अदालत को गुमराह किया। अदालत ने तो खुद बोला ना कि अब देखिए उन्होंने कहा ये उन्नीस की जो नीति है वो लागू नहीं होती। अब उन्नीस सौ बानवे की नीति लागू क्यों नहीं होती भाई? वो तो यही सोच के जाएंगे ना, मैं किसी का पक्ष नहीं ले रहा हूँ, लेकिन एक तरीके से देखा जाए 2008 में उनको सजा हुई तो वो तो इंसान यही सोच के जाएगा ना कि भाई ये तो चीज़ मुझ पे लागू होगी, ये तो सामने वाले का काम होगा ना देखने का कि भाई वो चीज़ हो रही है नहीं हो रही है वो लागू। अब बिना सोचे समझे चीज़ों को थोड़ा ना कर देंगे कि आगे भाई इनको रिहा कर दिया जाए। तो सुप्रीम कोर्ट ने तो बोल दिया, हाँ अदालत को गुमराह कर दिया गया। अदालत को कैसे गुमराह किया गया? ये कहा गया कि आप जो तथ्य उन्नीस सौ बानवे की नीति के तहत रिहाई मांग रहे हैं वो तो रद्द कर दिए गए गुजरात सरकार के द्वारा। अदालत ने ये भी कहा कि यहाँ पर जो शाह है उसने इस तथ्य को भी छुपाया कि उसने 2019 में पहले ही महाराष्ट्र सरकार से संपर्क किया था अपनी रिहाई के लिए। जब Gujarat High Court से जब उसने प्रार्थना की थी और Gujarat High Court ने इसको खारिज कर दिया था और Gujarat High Court ने कहा था कि हमारे पास याचिका करने का कोई फ़ायदा नहीं है, आप महाराष्ट्र के पास जाइए, महाराष्ट्र सरकार के पास जाइए और वहाँ पर अपनी याचिका को दायर करिए जहाँ पर ये मुकदमा चल रहा है। अदालत ने कहा कि सरकार उन्नीस सौ बानवे की नीति को रद्द करने के, अब जो सुप्रीम कोर्ट है उसने ये भी बोला कि आप एक काम करिए, जो उन्नीस सौ बानवे की जो नीति एक तरीके से अब उसको बताइए लोगों को ये कि भाई इसके अंदर यहाँ पर क्या-क्या अमेंडमेंट किए गए हैं और ये किन के ऊपर लागू होती है और किन के ऊपर लागू नहीं होती है, इन सब चीज़ों को बताया जाना चाहिए। क्लियर हुआ? अब आते हैं, अब आगे क्या होगा? क्या दोषी दोबारा माफ़ी के लिए आवेदन कर सकते हैं? और हाँ कर सकते हैं तो किसके समक्ष कर सकते हैं और क्या नियम होंगे? देखिए, हमारे देश में जो क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है उसके अंदर ऑब्वियसली remission और कटौती कि भाई सजा के अंदर कटौती, वो प्रावधान है, छूट के कटौती के प्रावधान है। और यहाँ पर इस तथ्य को ध्यान में रखते हुए कि एक व्यक्ति सुधार कर सकता है और एक बेहतर नागरिक बन सकता है, उसे मुक्त हो और मतलब एक फ्रीडम, एक फ्री और एक क्या मतलब कि एक बेटर सिटीजन वो बन सकता है। ये हमारा क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम कहते हैं। सोमवार को अपने फैसले में सुप्रीम कोर्ट ने ये बात बोली कि यहाँ पर दो हित आपस में टकरा रहे हैं। दो हित आपस में क्या टकरा रहे हैं? एक तो पीड़ित या उसका परिवार, वो न्याय का अधिकार रखता है। दूसरा ये दोषी को क्या दूसरा मौका देने का आ, मतलब मौका मिलना चाहिए नहीं मिलना चाहिए? भाई दूसरा मौका उसके पास होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? एक तो ये ऑब्वियसली दोषी को दूसरा मौका मिलना चाहिए, ये बात बोली गई। दूसरा ये अब पीड़ित है, उसके साथ उसके पंद्रह परिवार जनों को मार दिया गया, वो पाँच महीने की प्रेग्नेंट थी, उसका रेप कर दिया गया, तो ये तो काफ़ी बड़ी बात हो गई। तो यही सुप्रीम कोर्ट ने बात बोली कि ये जो हमने बात बोली है कि भाई दोषी को दूसरा मौका मिलना चाहिए, ये थोड़ी कम लागू होती है, बजाय कि यहाँ पर पीड़िता को न्याय मिलना ज़्यादा जरूरी है। ये भी यहाँ पर बोली गई अदालत के लिए, अदालत ने ये बात बोली कि किसी दोषी का अनिवार्य अधिकार नहीं है ये कि भाई उसको दूसरा मौका मिला जाए। यहाँ पर दोषी भविष्य में सजा के लिए, छूट के लिए कहाँ पर जा सकता है? महाराष्ट्र महाराष्ट्र सरकार से संपर्क कर सकते हैं। हालांकि छूट दी गई है या नहीं, छूट दी जाए, ये remission हो या नहीं, ये उस राज्य की उसकी स्टेट पॉलिसी के ऊपर डिपेंड करती है कि वहां पर क्या पॉलिसी चल रही है 2008 के समय। अब दूसरा ये कि भाई दोषी एक तरीके से सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटा सकते हैं ये कहकर कि भाई आपने जो हमको ये बोला उन्नीस सौ बानवे की नीति कैंसिल हो रही है, उन्नीस सौ बानवे की नीति आप पे लागू नहीं हो सकती। वो क्यों नहीं हो सकती? हम तो 2000, वो तो 2014 के अंदर अमेंडमेंट हुई, हमें तो सजा तो 2008 में हुई ना, तो हमारे ऊपर तो दो हज़ार उन्नीस सौ बानवे, उन्नीस सौ बानवे की जो नीति है, जो पॉलिसी है, वही लागू होनी चाहिए। एक तो ये जा सकते हैं वो कहने के लिए। उसके बाद Gujarat High Court द्वारा यह कहे जाने पर कहे जाने के बाद राज्य उनके मामले के लिए उपयुक्त सरकार राधेश्याम ने 1 अगस्त 2019 को महाराष्ट्र राज्य से संपर्क भी किया था। अब यहाँ पर महाराष्ट्र में क्या चल रहा है देखिए, महाराष्ट्र के अंदर एक प्रावधान है जो वहां पर बोला गया है कि 28 साल, 28 साल अगर आपने काट लिए हैं तब आप छूट सकते हैं। यहाँ पर तो 14 साल ही हुए हैं। यहाँ पर बोला गया है जो महाराष्ट्र के अंदर एक जो उनके ऊपर पॉलिसी लागू होगी, देखिए यहाँ पर उन्नीस सौ अठहत्तर, उन्नीस सौ बानवे, दो हज़ार आठ के अंदर दिशा निर्देश जारी किए गए थे, गवर्नमेंट रेजोल्यूशन है। उस गवर्नमेंट रेजोल्यूशन के अंदर ये बात बोली गई कि इनके ऊपर कौन सी पॉलिसी लागू होगी, 11 अप्रैल 2008 वाली, जिसके अंदर क्या बात बोली गई, उसके अंदर ये बात बोली गई है कि इस जीआर के अंदर ये बात बोली गई है कि महिलाओं और नाबालिगों के खिलाफ अपराधों से संबंधित अपराधों के लिए दोषी पाए जाने वाले को कम से कम 28 साल की कैद की सजा काटनी होगी, जहां अपराध असाधारण हिंसा के लिए किया गया हो, इससे पहले कि वो माफ़ी के लिए आवेदन करे। कि माफ़ी के लिए अगर आपको आवेदन remission चाहिए तो आपको 28 साल तो बेटा सजा काट के आनी होगी। और इस मामले में उन्होंने कितनी, अभी 14 साल से थोड़ी बहुत ही इन्होंने ज़्यादा काटी है, बाकी तो अब उनको जेल में ही काटना पड़ेगा। वो तो टाइम बताएगा, देखिए अब क्या होगा क्या नहीं होगा, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा कि कैसे ये फैसला या फिर कैसे ये चीज़ें आगे चलती हैं। उम्मीद है कि ये सब चीज़ें आप लोगों को समझ में आ गई होंगी कि भाई जो सुप्रीम कोर्ट ने किस आधार पर गुजरात सरकार का फैसला पलटा है, क्या-क्या उन्होंने तर्क दिए, क्या रीज़न उन्होंने दिए, ये सारी चीज़ें मैंने बहुत अच्छे से समझाने की कोशिश की है। समझ में आ गया है तो मुझे कैसे समझाएंगे, ऑब्वियसली लाइक का एक बटन दबाकर, अरे चल नहीं रहा क्या, हाँ, लाइक का एक बटन दबाकर वो आपको स्क्रीन पे दिख ही रहा होगा, आपकी वीडियो के नीचे दिख ही रहा होगा, तो आप जाकर वहाँ पे लाइक का बटन दबाइए, सब्सक्राइब करिए चैनल को, बहुत ज़्यादा पसंद आ गए और उससे भी ज़्यादा पसंद आ सक आ गए हैं तो शेयर कर दीजिए वीडियो को, और कमेंट सेक्शन ओपन ही है, अपने कोई भी डाउट है वहाँ पर आप लिख सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thank you for watching this video.